गगहां पुलिस ने मुस्तेदी दिखाय हुए लुटेरों के अंतर जनपदिय गैंग का खुलासा किया इस दोरान पुलिस ने गैंग के सरगना रहिमुल समेथ दो बदमाशों को गिरफतार किया है हाला कि मौके से एक बदमाश फरार होने में कामियाब रहा वहीं गिरफतारी से बचने को लेकर बदमाशों ने पुलिस टीम पर फाइरिंग भी की थी इस पर पुलिस ने मुस्तेदी दिखाते हुए शातिर बदमाशों को दबोश लिया गगाँ पुलिस ने गजपुर्ट राहे के पास से चेकिंग के दौरान बदमाशों को गिरफतार किया वहीं मामले का खुलासा करते हुए एस पी साउथ विपल कुमाश रवास सब ने बताया कि ऐसे में पुलिस ने मुस्तेदी दिखाते हुए दो शातिर बदमाशों को गिरफतार किया है जबकि एक बदमाश फरार हुआ है एस पी साउथ के मताबिक गुरगपुर देवारियां और आजमगड अलाके में लुटेरो का शातर गैंग अपराद में सक्रिय था इसके साथ में असलह तसकरी के भी अवैद धंदे में लुटेरो का शातर गैंग लिप्त था इस सम्मन में गुरगपुर न्यूस समवादाता से बात करते हुए एस पी साथ विपल कुमार शुवास्तव ने कहा जो दो अभ्यूक तो पकड़े गए हैं यह तमंची पुलिस पे पुलिस ने इनको वह था कि हस लोगों के डीलिंग लिंग करते हैं इस तरीके से मतलब होता है एक संग मतलब मुखिरी वही थी उसमें चेकिंग के दोरान यह डावा है जो की कोडी राम से आ गया है उसी रोट पे इसको पुलिस मुटवेड में पकड़ा गया है और आरेस्ट करके ने बैदाने करवाई की जा रही प्रयास किया गया तो उसी पे वह फारिंग करते हुए भागे इसी लिए तो उस पे दारह 307 मुटवेड की लगाई असलाहत अचकर गगा थाने में पकड़ा गया है और उस पे इसको गिरफतार करके जेल बेजा जा रहे उसे एक तमंचा कार्थूस भी मिला है और इस्पेक्टर ऐसो गगा द्वारा यह किया गया है जब पुलिस ने रोकने का प्रयास किया तो यह फ कहां से इसका स्रोत क्या है उसे पता कराई जा रहे है